हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अनिल और स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel Anil AKV video पर। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि दरवाजे के ऊपर पॉलिश करने के लिए हमें क्या-क्या Material की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे कि आपको स्पीड पॉलिश करनी है या melamine polish करनी है या Pu polish करनी है इसके ऊपर, तो उसमें क्या-क्या Material की ज़रूरत पड़ेगी वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप Material सारा दिखाऊंगा इसमें। तो ये वीनियर का बना हुआ दरवाज़ा है, इसकी जो चौखाट है वो लकड़ी की है, बाकी इसके ऊपर वीनियर लगा हुआ है सारा, ये देख सकते हैं आप। और मेरा दूसरा चैनल भी है Anil AKV ब्लॉग के नाम से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर भी आपको पेंट और पॉलिश के हर प्रकार के वीडियो मिल जाएंगे। इन दोनों चैनलों पे आपको अलग-अलग प्रकार की वीडियो मिलेगी, तो आप उसे भी सब्सक्राइब करें। सबसे पहले बात करते हैं स्प्रिट पॉलिश की। यह है स्प्रिट पॉलिश, ये लाखदाना और स्प्रिट को मिक्स कर कर बनी है। यूज करने पहले इसको धूप में रखना पड़ता है। और ये रेगमाल, वाटरप्रूफ रेगमाल और वुड फिलर, और ये है सैंडिंग सीलर, और ये लाइकर, एनसी लाइकर, और ये है टचवुड ग्लोसी, इसको वार्निश भी कहते हैं, और ये थिनर, एनसी थिनर। और इसी प्रकार से अगर आपको melamine polish करनी है तो melamine polish करने के लिए मेलामाइन सीलर, ये मेलामाइन सीलर है, उसमें से सैंडिंग सीलर और लाइकर और टचवुड निकाल देंगे, उसकी जगह पे ये यूज करना है हमें मेलामाइन सीलर। ये देख सकते हैं आप, मेलामाइन सीलर है। और मेलामाइन मैट या ग्लोसी, अगर आपको मैट फिनिश चाहिए तो मैट भी कर सकते हैं इसमें, ये मैट है। और अगर आपको ग्लोसी फिनिश चाहिए तो ग्लोसी भी कर सकते हैं इसमें। और ये हार्डनर है इसका, इसको बनाने के लिए एक लीटर में 100 ग्राम हार्डनर और 200 ग्राम तक मेलामाइन थिनर। उसी प्रकार से मैट अगर बनाना है तो मैट भी ऐसे ही बनेगा, और ग्लोसी अगर बनानी है तो ग्लोसी भी इसी तरह से बनेगी। ये आपको जितना यूज करना है उतना ही बनाएं, क्योंकि थोड़ी देर में ये ख़राब हो जाता है। और अब बात करते हैं Pu polish की। अगर आपको Pu polish करनी है तो Pu polish करने के लिए सबसे पहले इसके ऊपर सीलर मारना पड़ेगा। ये सीलर है पीयू सीलर, इसके एक या दो कोट मारने पड़ेंगे जब तक आपकी नस नहीं भर जाती है, सीलर मारना पड़ेगा। उसके बाद में इसमें भी दो फिनिश मिल जाती हैं आपको, एक मैट फिनिश मिल जाती है, ये मैट है। अगर आपको मैट करना है तो मैट भी करवा सकते हैं, या अगर आपको ग्लोसी करना है तो ग्लोसी भी करवा सकते हैं। इसमें दोनों फिनिश मिलती हैं।
और इसको बनाने का तरीका, एक लीटर में 200 ग्राम हार्डनर और 200 ग्राम तक पीयू थिनर मिक्स करना पड़ता है। बाकी डब्बे के ऊपर भी लिखा होता है, अगर आप नए हैं तो इस डब्बे के ऊपर भी लिखा होता है कि माल किस तरह से बनाना है। ये देख सकते हैं आप, सारी डिटेल इसमें दी हुई होती है, तो आप इसको पढ़ के भी काम कर सकते हैं। उसी प्रकार से melamine polish के ऊपर भी लिखा होता है, डब्बे के ऊपर सारी डिटेल दी होती है। इन तीनों पॉलिशों में बेस आपको स्प्रिट पॉलिश से ही बनाना है और कलर भी अगर कलर करना है आपको तो स्प्रिट पॉलिश से कलर भी करना है। फिनिशिंग वाला काम सारा अलग होता है इसमें। बाकी तीनों पॉलिशों में सेम सेम प्रोसेस होता है। और इसमें आप कंपनी कोई भी यूज कर सकते हैं, जैसे कि आपको नेरोलैक का यूज करना है तो इसमें नेरोलैक भी यूज कर सकते हैं, या बर्जर यूज करना है तो बर्जर भी यूज कर सकते हैं। इन सभी डब्बों के ऊपर डिटेल सारी लिखी होती है कि माल किस तरह से बनाना है। ये देख सकते हैं, जैसे कि ये नेरोलैक का है तो इसके ऊपर भी लिखा हुआ होता है कि किस तरह से माल बनना है, एमआरपी भी लिखी होती है इसके ऊपर। ये जैसे लिखा है इसमें साढ़े छः सौ एम एल बेस होता है और तीन सौ चालीस ग्राम इसमें हार्डनर पड़ता है। ये नेरोलैक का है पीयू ग्लोरिया। और टॉप कोट मारने के बाद में अगर आपने मैट फिनिश किया है तो आपकी इस तरह की फिनिशिंग आएगी। ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल स्मूथ फिनिश है इसकी। इसके ऊपर मैट के दो कोट लगे हुए हैं। और अगर आपको कलर करना है ब्राउन कलर, ये वालनट कलर है, अगर उसके ऊपर आप कलर चढ़ा देंगे तो इस तरह की फिनिशिंग दिखेगी इसकी कलर।